जिजीविषा के धनी ये असामान्य प्रतिभाएँ। ऑडियो फाइव। लोगों ने सराहना की तो उत्साह और बढ़ा, मानसिक शक्तियाँ दुगनी हो गई। पत्र पत्रिकाओं में भी देना प्रारंभ किया। इससे उसका व्यक्तित्व प्रकाश में आया। लोगों ने उत्साहित भी किया। प्रेरणा तथा प्रशंसा दोनों में ही अपार जीवनी शक्ति होती है। व्यक्तित्व के विकास में ये ऐसे ही कार्य करती हैं जैसे पौधे के विकास में जल तथा प्रकाश। अब तक विचारों में भी परिपक्वता आ गई थी और कलम में प्रौढ़ता। अब जो उपन्यास लिखना प्रारंभ किया तो उसमें भी आशातीत सफलता प्राप्त हुई। गरीबी अपने आप में एक ऐसी शिक्षिका है जो न जाने क्या क्या सिखा देती है, न जाने कितना ज्ञान भर देती है इस जीवन में। इस युवक ने भी गरीबी की पाठशाला में ज़िंदगी की किताब पढ़ी थी। सो लेखों तथा उपन्यासों में वह मार्मिकता रहती कि छपते ही हाथों हाथ बिकते, लोग पढ़ते, पसंद करते और सराहते। एक लेखक के रूप में ख्याति प्राप्त करने का उस बालक का स्वप्न आयु के साथ बढ़ा, विकसित हुआ और आयु के साथ ही सफल हुआ, युवा तथा प्रौढ़ होता गया।
अपने अदम्य साहस, प्रबल मनोकामना, महत्वाकांक्षा, लगन, उत्साह, कठिन श्रम तथा आत्मविश्वास के बल पर ही ये व्यक्ति सफलता अर्जित कर सका।
यह सब गुण हो तो कोई भी मनुष्य प्रयास करके अपना अभिष्ट पा सकता है, आगे बढ़ सकता है, उन्नति के शिखर पर पहुँच सकता है। इसी महान लेखक की तरह जिसका नाम था श्री एच जी वेल्स, जो कि विश्व की साहित्यिक विभूतियों में से एक ऐतिहासिक व्यक्ति है। मजदूर से डॉक्टर बने शरण प्रसाद जी। डॉक्टर शरण प्रसाद कहाँ हैं? बंबई से आते हुए मेहमानों ने उर्ली कांचन के प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र के किसी कोने में लकड़ी फाड़ने वाले एक भाई से पूछा। दोपहर के बारह बज रहे थे। ऊपर आसमान से आग बरस रही थी और लकड़ी फाड़ने वाले भाई के शरीर से पसीने की धाराएँ बह रही थी। डॉक्टर साहब, वे तो आपको थोड़ी देर के बाद मिलेंगे, कहकर उसने अपनी कुल्हाड़ी लकड़ी पर वार करने के लिए उठाई। कुछ देर बाद मेहमानों ने ऑफ़िस में जाकर देखा तो वे दंग रह गए। लकड़ी फाड़ने वाला मजदूर ही डॉक्टर की कुर्सी पर बैठकर मरीजों को जाँच रहा था। वह मजदूर तो जवाब देने में उदासीन लगता था। यह डॉक्टर तो बड़े प्रेम से, धीरज से, दर्दों की बारीकी से जानकारी हासिल कर रहा था। स्वर्ण प्रसाद जी अपनी पचास वर्ष की आयु में अनेक भूमिकाएँ अदा की। मजदूर की, डॉक्टर की भूमिकाएँ तो अनेकों में से एक थी। बड़े दिलचस्प है उनकी यह कहानी। बाहर से रूखे सूखे दिखने वाले शरण प्रसाद जी अनेकों के काका जी अंदर से कितने सरस हैं, यह तो उनके हृदय के दरवाजे के अंदर घुसने की हिम्मत करने वाला ही जान सकता है।
वे इस दुनिया में अकेले नहीं आए। आए तो अपने एक जुड़वा भाई के साथ। जन्म पाया एक माँ से, पर दूध पिया दूसरी माँ का। उस दूध पिलाने वाली धात्री ने सिर्फ़ शरीर को ही सुदृढ़, सुगठित, सबल नहीं बनाया। उनके हृदय को प्यास से भरकर एक अनोखा संबल बाँध दिया। मध्य प्रदेश के रायपुर क्षेत्र के एक जमींदार के घर शरण प्रसाद जी का जन्म हुआ। पिताजी स्वतंत्रता संग्राम के सैनिक थे। अपने बच्चों को सर्वोत्तम संस्कार दिलाने के लिए उत्सुक थे। राजर्षि टंडन जी का आश्रम नज़दीक ही था, इसीलिए इस लवकुश की जोड़ी को आश्रम के निमित्त अंग्रेज़ों के जमाने में भी वैदिक काल की सर्वांगीण शिक्षा मिली। परंतु भाग्य जीवन को केवल साधन संपन्न ही बनाना नहीं चाहता था। सुंदर, सरस, सकलांग संपूर्ण बनाना चाहता था। स्वराज का आवाहन हुआ, टंडन जी का आश्रम से जेल में स्थानांतरण हुआ और घटना चक्र शरण जी को भी राजर्षि के चरणों के समीप ले आया। गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर के शांति निकेतन के जीवन की अनेक अनपेक्षित, अनजानी, अनदेखी, अनसुनी क्षितिजें खुली कर दी और भाग्य विधाता ने भर भर कर देने के लिए अपना आंचल खोल दिया। कला, संगीत, माधुरी और सौंदर्य से जीवन कली परितुष्ट, परिपुष्ट होती गई। जीवन कवि का ही प्रत्यक्ष सानिध्य था, फिर भला जीवन पुष्प कैसे नहीं खिल उठता? शिक्षा नामक कोई अलग कमरा ही नहीं था, न स्थल का और न काल का। एक अनोखी दुनिया थी। समूचे संसार का और समूचे जीवन का रस, आनंद और सौंदर्य मानो बच्चों की हँसी में प्रतिबिंबित होता था। जीवन किशोरावस्था और युवावस्था के बीच की देहरी पर आकर खड़ा था। जीवन के अनेक उत्तुंग शिखर आवाहन दे रहे थे। यौवन के पंख फूटने लगे थे। एक ओर परतंत्र भारत को स्वतंत्र कराने की हविस थी तो दूसरी ओर भूखे भारत का पेट भरने का कर्तव्य था। और इन सब के अतिरिक्त एक अगम्य और अदम्य आकर्षण भी था किसी अदृष्ट, अज्ञात, अरूप और अश्रु का। इन सब के आवागमन के बीच किसी दिन एक दरवाजे पर अनुराग की आहट सुनाई दी और तब देखा कि दूसरे दरवाजे से वैराग्य ने प्रवेश कर ही लिया था। फिर भी वह जीवन धर्मी था। जीवन से जन्मा अनुराग उसका इनकार भी क्यों? रूपांतर क्यों नहीं? वैराग्य को ही अधिक संपन्न बनाने में वह अनुराग सफल रहा। अभ्यास काल पूरा हुआ और फिर चली जीवन यात्रा। बिना जेल यात्रा उस समय सच यात्रा पूरी ही कहाँ होती थी? सत्याग्रह किया, जेल गए, अनेक कहानियाँ, अनेक अनुभव जीवन संपन्न होता चला। अंतर्मुखता बढ़ती ही चली, स्वराज आ चुका था। अब कमाने में, घर गृहस्थी चलाने में क्या हर्ज?
विरोध, संघर्ष और चुपचाप गृह त्याग। उस समय तो गांधी जी का सेवाग्राम ही सेवा की मंजिल थी। परंतु सर्वथा अपरिचित अनुभवी लड़का इधर से उधर उधर से इधर भटकता रहा। आखिर पेट ने विद्रोह किया। वर्धा में ही किसी सिनेमा में नौकरी ढूंढ ली। स्वावलंबी जीवन का आरंभ अंधेरी चार दीवारी के बीच सिनेमा गृह में हुआ। रात में उसके प्रांगण में ही किसी बेंच पर सो जाना और दिन भर काम करना, इसी बीच एक गन्ने का रस निकालने वाले का ध्यान इस तगड़े कार्यरत जवान की ओर गया और दो बार भोजन और कपड़े के बदले में दिन भर मजदूरी करना शुरू हो गई। बाहर गन्ने का रस निकालने की मशीन चलाना और अंदर घर में जो भी काम दिया जाए वह करना। मालकीन को ऐसा अच्छा आज्ञाकारी नौकर आज तक नहीं मिला था। सौभाग्य से कभी अच्छा खाना भी मिल जाता था। लेकिन यह तो बीच का प्रश्न था। अनुकूलता मिलते ही वर्धा की मगनवाड़ी ग्रामोद्योग केंद्र में प्रवेश मिला और फिर ग्राम सेवक तालीम वर्ग का कार्य। बाद में ग्राम सेवा का भार उठाया। इसी बीच विनोबा जी के लघु भ्राता पूज्य बालकोबाजी से परिचय हुआ और इन्हें उर्ली कांचन के प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में रखा गया।
वहाँ भी काम तो यही सब। आरंभ भोजनालय से हुआ, यहाँ भी मजदूरी नहीं, कारीगरी, बल्कि कलागिरी होने लगी। और वे खुद भी नहीं जान पाए कि मरीजों के लिए खाना पकाते पकाते वे अनेक रोगों के चिकित्सक कब और कैसे बन गए।
इनके एक बड़े भाई डॉक्टर थे। उनकी पत्नी अपने देवर से हमेशा कहती, देखो भैया, और चाहे जो बनना, लेकिन डॉक्टर कभी ना बनना। परंतु इनके भाग्य में तो डॉक्टरी ही लिखी थी। यह तो था प्राकृतिक चिकित्सा का क्षेत्र, बिना जोता हुआ खेत, किंतु अनेक नए प्रयोगों और संसाधनों का अभाव था। बालकोबाजी जैसे भक्त हृदयी कर्मयोगी का मार्गदर्शन था। क्षण की भी असावधानी बिन देखी नहीं की जाती थी। दिन के पीछे रात रात के पीछे दिन, बरसों पर बरसों बीतते ही गए। अनेक नए रोग, नए उपचार, नया संशोधन। उपचार में उपवास का आरंभ उन्होंने ही करा। तब तक रसाहार का उपचार ही दिया जाता था। नए क्षेत्र में पदार्पण था, फिर भी सिद्धि मिलती गई। लेकिन इस साधक को सिद्धि या प्रसिद्धि की अपेक्षा ज़्यादा मतलब शुद्धि से ही था। साल पर साल बीते, रोगी को योगी बनाकर भेजने का विनोबा का संदेश था। रोगी से निरोगी और निरोगी से योगी बनाने की प्रक्रिया प्रयोगी को करनी थी। आरंभ अपने से ही आवश्यक था। साधना चलती रही। आखिर वह भी एक संस्था थी। संस्था की भी अपनी मर्यादाएँ रहती। उधर संन्यास्त वृत्ति संस्था से मुक्त होने को मजबूर कर रही थी।
इधर गुरुजन, स्नेहीगण उरुली ना छोड़ने का प्रेमाग्रह कर रहे थे। आखिर दूसरे चिकित्सक को तैयार करके साल में एक आध महीना उरुली कांचन के लिए देने का वादा किया, तब कहीं इजाज़त मिली। अब इनकी परिवर्ज्य चलती है, किसी परिवार या संस्था से वे बंधे हुए नहीं हैं। फिर भी अनेक अनेक परिवार और संस्थाएँ हैं, जहाँ उन्हें सिर्फ़ रहने के लिए ही भी जाना पड़ता है। जहाँ भी रहते हैं, वहाँ लकड़ी फाड़ने का क्रम जारी रहता है। प्राकृतिक उपचार भी चलते हैं, सेवा भी चलती है और सत्संग तो चलता ही रहता है। मरीज़ डॉक्टर आने के एक आध घंटे पहले ही हाजिर हो जाता है। डॉक्टर की राह देखता है, शारीरिक, मानसिक व आत्मिक शांति कैसे पाई जाए। किसी बीज को अनुकूल ज़मीन, खाद, पानी, प्रकाश, हवा प्राप्त हुई और उस बीज में से जो फूल खिला, उसे देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। वैसे ही डॉक्टर शरण प्रसाद जी के व्यक्तित्व और व्यवहार को देखकर मन आनंदित होता है और प्रार्थना से भर जाता है। ऐसे सौ सौ गुलाब खिले।